Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही स्पेशल टॉपिक के बारे में, जो है होममेड whitening cream. जी हाँ, हम आपको whitening cream घर पर ही बनाना सिखाएंगे। क्या आप भी चाहते हैं कि आपकी स्किन बहुत ही प्यारी लगे, खूबसूरत लगे, लेकिन आपने केमिकल्स नहीं यूज करने हैं? तो ये वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए है। चलिए शुरू करते हैं। एक घर पे बनाने वाली क्रीम जो आपके स्किन को नेचुरली ब्राइटन करेगी। और इसकी सबसे खास बात यह है कि इसके जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपको आपके घर पे आराम से मिल जाएंगे। और जी हाँ, एंड में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स भी बताऊंगी जो आप जो आपकी स्किन को वाइटन और ब्राइटन रखने में बहुत काम आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हम पहले देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। हमें इसमें चाहिए aloe vera जेल, क्योंकि ये बहुत अच्छा मॉइस्चराइजर है। मैं हमेशा कहती हूँ सबसे कि जब भी आप अपने स्किन पे कुछ भी लगाएं तो जान लें कि उसके फायदे क्या हैं। तो जो aloe vera जेल है आपको एक नेचुरल मॉइस्चराइजर का काम करता है। इसमें विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं जो आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा और इवन स्किन को सन डैमेज से भी बचाएगा। नेक्स्ट हमें यूज करना है स्वीट almond oil. ये विटामिन ई से भरा होता है और ये आपके dark spots को कम करने में हेल्प करता है और स्किन को बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट भी कर देगा। उसके बाद हमें चाहिए रोज वाटर। रोज वाटर हम सब जानते हैं हमारी स्किन के लिए कितना बेनिफिशियल है। ये एक नेचुरल टोनर का काम करता है, आपके स्किन को फ्रेश भी रखेगा। फिर ये एक ऐसी चीज है licorice एक्सट्रैक्ट, जो आपको आपके किचन में नहीं मिलेगा, बट then आप ये स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप रेगुलर बाहर जाते हैं तो मार्केट में किसी भी मेडिकल शॉप से ये आपको मिल जाएगा या फिर अमेज़न पे बहुत इजीली अवेलेबल है। ये क्या करता है, ये बहुत ही पावरफुल स्किन ब्राइटनिंग एजेंट है, तो आपके जो pigmentation है उसको कम करने में मदद करता है। लेकिन अगर अवेलेबल नहीं है, नो इश्यूज, हमारे बाकी इंग्रेडिएंट्स भी बहुत अच्छे हैं। फिर हमें चाहिए विटामिन ई कैप्सूल, ये बहुत इजीली अवेलेबल है, ये हम लेंगे। ये आपकी स्किन को नरिश करेगा और स्किन को रिपेयर करने में, जो भी डैमेज हुआ है उसे रिपेयर करने में मदद करेगा। Then ये है लेमन एसेंशियल ऑयल, ये ऑप्शनल है, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, otherwise this is also very very good, हम ये भी ऐड करेंगे। तो चलिए हम अब देखेंगे इसका प्रोसेस, ये क्रीम बनाने का प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप।
ये प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। आपने सबसे पहले एक क्लीन बोल लेना है। आप जिसमें भी अपना फेस या स्किन केयर प्रोडक्ट रखते हैं that should be very very clean. दो टेबल स्पून आप लेंगे aloe vera जेल। ये अगर आपके पास आपके घर में प्लांट है aloe vera का, नथिंग बेटर देन दैट, क्योंकि वो नेचुरल होगा, प्योर होगा। लेकिन अगर नहीं है कोई बात नहीं, आप बाजार का भी जेल यूज कर सकते हैं। So take two tablespoons of aloe vera gel. It's a very great base for our skin. Next हम यूज करेंगे almond oil. तो एक टेबलस्पून almond oil डालेंगे आप इसमें, क्योंकि ये नरिश करेगा हमारी स्किन को। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून रोज वाटर। ये ना सिर्फ स्किन को रिफ्रेश करेगा बल्कि आपकी क्रीम को थोड़ा लिक्विड कंसिस्टेंसी भी देगा। इसके बाद जो मैंने आपको बताया था लिकोराइस एक्सट्रैक्ट अगर अवेलेबल है तो हम वन टीस्पून, देखिए कितनी कम मात्रा में ये लगता है, just one teaspoon of licorice extract हम लेंगे। ये आपकी pigmentation को कम करेगा। बहुत अच्छा एजेंट है ये स्किन ब्राइटनिंग का। देन हम यूज करेंगे विटामिन ई कैप्सूल। एक विटामिन ई कैप्सूल को आप उसमें छोटा सा होल कर लीजिए और उसका लिक्विड इस मिक्सचर में डाल दीजिए। विटामिन ई जो है बहुत सारा नरिशमेंट देगा आपके स्किन को। एंड लास्टली हम डालेंगे इसमें लेमन एसेंशियल ऑयल, जो कि ऑप्शनल है। तीन से चार ड्रॉप्स डालने हैं, मैं फिर बता रही हूँ, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप इसे प्लीज़ स्किप कर दीजिए। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से आपने मिक्स करना है और आपको ये जब आप सबको मिक्स कर लेंगे तो आपको एक स्मूथ क्रीमी टेक्सचर मिल जाएगा। It will be just like a cream. अब देखते हैं कैसे अप्लाई कैसे करना है। तो अब आपकी क्रीम तैयार है। इस क्रीम को आपने मॉर्निंग और नाइट दोनों टाइम यूज करना है। आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपने अपना फेस साफ कर लेना है, क्लीन कर लेना है ताकि आपके स्किन पे कोई भी डर्ट या मेकअप ना रहे। फिर थोड़ा सा क्रीम उठाइए और अपने फेस और नेक पर जेंटली, बहुत हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में अप्लाई करिए। ये आपकी स्किन को एब्जॉर्ब करने में मदद करेगा। जो भी अपनी क्रीम है वो हमारी स्किन जो है एब्जॉर्ब कर लेगी। दिन के टाइम अगर आप लगा रहे हैं तो सनस्क्रीन लगाना ना भूलिए, क्योंकि सनलाइट आपकी स्किन को डैमेज कर सकती है। ये होममेड क्रीम आपकी स्किन को कैसे बेनिफिट करेगी तो चलिए जानते हैं। aloe vera आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा, almond oil dark spots को रिड्यूस करेगा, रोज वाटर स्किन को टोन करेगा और लिकोराइस एक्सट्रैक्ट जो है pigmentation को हटाएगा। एंड रेगुलर यूज से आपकी जो स्किन है वो एक ग्लोइंग इवन टोन्ड स्किन हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं अब कुछ टिप्स बेटर रिजल्ट्स के लिए। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं क्योंकि हाइड्रेशन बहुत ज़रूरी है। हेल्दी डाइट लें इंक्लूडिंग फ्रूट्स, वेजिटेबल्स बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छी स्लीप लें, दिन में एटलीस्ट सात घंटे की नींद लें आप, क्योंकि स्किन रिपेयर होती है जब आप सो रहे होते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी homemade face whitening cream recipe. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में बताएं कि आपने ये क्रीम ट्राई की या नहीं। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग और मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.